हाई फ्रेंड्स मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको आई वी फ्लोरेट कैलकुलेशन कैलकुलेट करना बताऊंगी तो इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मैं यह वीडियो आप लोगों क दे रहे हैं वो एडल्स के लिए दे रहे हैं पेडियाट्री के लिए दे रहे हैं अगर हम एडल्स के लिए दे रहे हैं तो हम 15 ड्रॉप्स ड्रॉप फैक्टर यूज करेंगे और अगर हम पेडियाट्र के लिए ले रहे हैं तो हम 60 ड्रॉप्स पर मिनुट यूज करेंगे अब दिखे हम एक example के मादम से समझते हैं कि अगर volume दिया है हमें 3000 ml और time दिया हमें 12 hours और drop factor है 15 तो हम कैसे calculate करेंगे flow rate तो flow rate का formula होता है volume in ml into drop factor upon time in minutes time को क्या करना है हमें minutes में change करना है तो हमारे पर volume है 3000 ml हमारा drop factor है 15 और time है 12 hours जिसको हमने 60 से multiply किया तो हमें ये minutes में मिल जाएगा तो अगर हमने सारा कुछ calculate किया तो उसके बाद हमारे पास आता है 62.5 ml per minute per minute क्यों क्योंकि हमने यहां पे 12 घंटे को minute में convert कर दिया है तो आपको बस यह याद रखना है कि flow rate का formula होता है volume in ml into drop factor upon time और drop factor हमें क्या होता है दो type का होता है देखना है कि हम adults को दे रहे हैं या फिर pediatric को दे रहे है तो adult को देंगे तो 15 और pediatric को देंगे तो आपको 60 यानि कि pediatric patient होगा तो यहां पे आप 15 की जगे पे 60 लिखेंगे बस इतनी सी चीज याद रखनी है मैं आशा करती हूँ आपको यह वीडियो बहुत helpful लगेगी और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए धन्यवाद